आज मैं आपको कुछ ऐसे सेर कराता हूं कि आप देखोगे आपको अच्छा लगे तो मुझे कोमेंट में बताना है ठीक है आज मैं आपको फूलों के सेर कराता हूं यानि कि जो भी मेरे पास फूल है वह सब फूल आपको दिखाता हूं तो चलो देखते हैं किस तरक मेरे पास फूल के पोधे हैं और कैसे कैसे फूल है आपको उस फूल का नाम आता हो तो मुझे कोमेंट में बताएगा ठीक है चलो चलते हैं अब ही आप हमें बताइए एक कौन सा होल है ठीक है अब एक की स्टिच का फूल है और कौन सा होता है वो भी आप देखिए इसको दाप पैचन ही लोग है कुछ पता चला यह एलोविरा का फूल है देखो यह एलोविरा के पत्तों हमाँ उप्योग करते है यूज करते है मगर यह जो एलोविरा का फूल है उसका आचार भी बनता है और खाने में भी बहुत बड़िया होता है करते है और खाने में भी बनता है अभी कुमेंट करके यह बताईए कि यह कुन सा फूल है पता चले कि आप लोगों के फूल के बारे में कितनी जानकारी है इसलिए में आज का यह वीडियो बनाया हूं आप सबी लोग कॉमेंट तो करते हैं आपका नाम भी में बोलता हूं मगर आप लोग कोई यह नहीं बताते हैं कि यह जो फूल है और कौन सा फूल है और कौन सा फूल होता है इस फूल कोट आप पैच्छन दे होगे पे कौन सा फ्लावर है ठीक है पैच्छना भी पैच्छन लेगा हूं कि और यह हमारी पूलवरी का नहीं पोड़ा जो आपको अभी दिखता है वह बुदा भी बढ़ी आहें अन्हा बहुत अच्छा लगता है वायट फूल होता है अगर देखने में बहुत अच्छा लगता है यह देखो पैठना बढ़्या दिखता है और साथ में, यह सब फुले एक साथ में खिले हो तो बहुत यह अच्छा लगता है यह कनेर का पोधा राप में दीखा ही था, यह भी दिखा देता हूं में अरे यह क्या चाहिजें, यह तूलसी का पोधा है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा पोधा हो गया भी ये तूलसी का पोदा, पूरा तूलसी का पोदा है ये, इतना बड़ा हो चुका है, देखो ये कौन सा फुले है हमें, कॉमेंट में बताईए, देख सकते हैं हैं, अगर आपको फूल अच्छा लगे हो, पता हो, तो आप हमें कॉमेंट करके बताईए, किसी भी दर के जिजग मत रखिए, आप बता सकता हमें कॉमेंट में, क्योंकि आपका चाहिरा कोई नहीं देखागा, हमारे चाहिरा सब लोग देखेंगे, मैंगर आपको सिर्फ लिख के बेजना है, तो कॉमेंट करके हमें और से बताएगा, दोस्तों ये तो सदबाहर का ही पोता है, आपको पता है, और अब ये बताईए कि ये कौन सा पोता है, जो इस तरह के उसके पत्ते हैं, और इतना बड़ा पोता है, अब देखो, इतना बड़ा पोता है, उसको आप क्या हिंदी में बोलते हैं, हमें बताईए, अगर गुज्जाती हो तो गुज्जाती में भी बताईए हमें, क्योंकि ये चरनल गुज्जु का ये विलेज लाइप पिचू लोग, तो आप हमें जदर बताईएगा, अभी देखो ये हमारी यहाँ पर बेठा के, यानि कि हम यहाँ पर बेठके आपके साथ बात करते है तो देखा, अपना हमारी इस फुलवारी का निजार है, देखो, ये सब बीच में आ चुका है, मगर अच्छा रहता है, फुलवारी का निजार है, तो दोस्तों, कैसा लगा आज का लोग, फुलवारी कैसे लगी, अगर अच्छी लगी हो, तो आप हमें, समझ गया है, मैं कुछ नहीं बोला, फिर भी आप समझ गयोंगे, कि कॉमेंट करके आप मुझे बताईए, ठीक है, तो आज की वीडियो में में कॉमेंटर का नाम नहीं लेता हूं में, क्योंकि आज बहुत जल्दे में मुझे वीडियो बनाना पड़ा है, क्योंकि दूसरा जящ già령 है उसके लिए भी मुझे वीडियो बनाना पड़ेगा, तो इसके में आज की सी कॉमेंटर का नाम ने लेता हूं में, इस के बाद में जो आने वाला वीडियो है, उसके अदर में से भी कॉमेंटर का नाम लोगा है, ठीक है? तो चलो मिलते हैं, करते हैं, टाटा, अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई